पनाम आज हम बात करेंगे दूबडा की नन का नी चाहो चले जैसे नीची दूब और घास सूग जाएगी दूब खूब की खूब स्वाद में दूरबा कसेली, मदूर, सीतल और पित, तरशा, अरुची, वमन, दहा, मूर्चा कफ को नश्करने वाली है एवं तरप्ती दायक होती है सफेद दूरबा के ज़्यादा तरगुन ही दूबडा के समान होते हैं किन्तु यह गर्बपात विसर्प यानि के हर्पीज की स्थिति में बहुत लाब देती है शरीर पर चोट लगने या रक्त सराव होने की स्थिति में तुरंत थोड़ी सी दूब कुचल कर घाव पर रखकर बान देने से रक्त सराव रुक जाता है और घाव भी जल्दी भर जाता है घाव के बिगड़ते तथा सेप्टिक होने का भी खत्रा नहीं रहता दूबड़ा एक बहुत अच्छी एंटिशेप्टिक होजदी है कान मुह और रक्त आने की अवस्था में दूब को खूब पीस कर तीन से चार चम्मच मात्रा यानिके 20 मिली ग्राम तक संभाग शहद में मिलाकर सेवन करने पर बहुत लाब मिलता है अब मुझे आग्या दीजिए हम बात करते हैं आपकी सेहत की आप देखते रहिए एक चुटकी सेहत की पर नाम